अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, होप you are fine. आज मैं बना रही हूँ कढ़ी और ये दही से नहीं बनेगी, ये हम बनाएंगे लस्सी से। और लस्सी कौन सी, जब आप मक्खन निकालते हैं और जो चाटी में लस्सी बच जाती है तो उसकी हम कढ़ी बनाएंगे। तो मेरी मदर को स्पेशली कढ़ी बहुत पसंद है। मैं क्या करती हूँ, एक जग लस्सी का लिया, उसमें एक चम्मच भरकर बेसन का डाल दिया, यानी पाँच जग लस्सी के और पाँच चम्मच बेसन के। ज़्यादा बेसन नहीं मैं डालती ताकि थिकना बने और ठंडी होने के बाद कढ़ी और थिक हो जाती है, वो अच्छी नहीं लगती। ब्लेंड इसलिए करती हूँ ताकि बेसन मिक्स अच्छे से हो जाए। अगर आप ब्लेंड नहीं करना चाहते तो आप अच्छे से मिक्स करें ताकि गुठलियाँ ना बने। जिसमें एक जग पानी का डालकर पकने के लिए रख देंगे। तो पाँच से छः चम्मच सरसों का ऑयल ऐड कर दिया है। दो चम्मच गार्लिक पेस्ट है, इसको थोड़ा सा सोते और फ्राई कर लेंगे ऑयल में। मैं कढ़ी का मसाला तैयार कर रही हूँ। जब ये सोते हो जाएगा तो इसमें एक चम्मच ज़ीरा ऐड कर दें और उसको थोड़ा सा भून लें। एक चम्मच हल्दी और लाल मिर्चें दो चम्मच डालकर इसकी भुनाई कर लें। इस मसाले को तैयार कर लें। याद आए इसमें एक चम्मच नमक भी जाएगा। मसाला अच्छे से तैयार करके रेडी करके और मैं इसको डाल दूँगी लस्सी में। और लस्सी को मैंने पकने के लिए रख दिया देगची में डालकर। जो मसाला तैयार करके रखा है वो इस लस्सी में डालकर इसको पकने के लिए दो घंटे के लिए रख देंगे। जितना ये कढ़ी पकेगी उतनी ही अच्छी बनेगी। यहाँ ये कढ़ी तैयार हो रही है। दूसरी तरफ हम पकौड़े का मसाला तैयार कर लेते हैं। दो आलू, तीन प्याज और एक धनिए की गुच्छी, सब चीज़ें काट कर एक बाउल में तैयार करके रख ली हैं। बेसन की क्वांटिटी देख लें, वन एंड हाफ कप बेसन है। थोड़ी सी पालक है हाफ कप के बराबर। तीन से चार हरी मिर्चें काट कर रखी हैं। एक चम्मच ज़ीरा है। चलिए सारे मसालों को तैयार कर लेते हैं मिक्स करके। मेजरमेंट्स वाला हाफ कप लिया है तो ये तीन कप डालेंगे तो वन एंड हाफ कप बेसन जाएगा। दो चम्मच है लाल मिर्च powder, one and half teaspoon हल्दी जाएगी। धनिया पाउडर है हाफ टी स्पून, साबुत धनिया है पिसा हुआ दो चम्मच ये ऐड कर दिए। एक चम्मच ज़ीरा, तीन से चार हरी मिर्चें हैं, थोड़ी सी कटी हुई पालक ऐड कर दी। सारी चीज़ें जो कट करके रखी हैं, आलू, प्याज, धनिया, ये सारी चीज़ें इसमें मिक्स कर दी। थोड़ी थोड़ी करके मिक्स कर लेंगे और इसमें नमक भी जाएगा एक चम्मच, according to the taste add कर लीजिएगा। बस अब तमाम मसालों को मैं अच्छी तरह मिक्स कर लूँगी। बेसन की क्वांटिटी बहुत कम लग रही है इसमें, तो बाकी जो रखा हुआ है हाफ कप बेसन का वो भी इसमें ऐड कर लेंगे। और प्लीज़ आप मेरे न्यू चैनल को सपोर्ट करें। अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर किया करें। एक चम्मच अजवाइन भी ऐड करेंगे और इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। मैं स्टार्टिंग में डालना भूल गई थी।
तो ये डालकर मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। पानी आपने बहुत कम डालना होता है तो बाद में आपका जो बेसन है वो बहुत लिक्विड हो जाता है, आपके पकौड़े अच्छे नहीं बनते। तो बहुत ही कम क्वांटिटी में मैंने इसमें पानी का यूज़ किया था। बाकी का रखा हुआ मटेरियल भी इसमें ऐड कर देंगे और इसको मिक्स करके इसको मिक्स कर लेते हैं। तो ये फाइनली हमारा खूबसूरत सा पकौड़े का मसाला बिल्कुल रेडी हो गया है। ऑयल गर्म हो गया अच्छे से, एक एक करके सारे पकौड़े मैं इसमें डाल दूँगी। तो बस इसको पकने की देर है, इसको टर्न करेंगे और सारे हमने पूरे एक एक करके निकाल कर साथ के साथ हम जो कढ़ी बन रही है उसमें डालते जाएंगे। जैसे जैसे यहाँ से निकालेंगे और हमारी कढ़ी बिल्कुल तैयार हो जाएगी। फिर उसको दस फाइनली तड़का लगाना है और हम इसको सर्व करें चावल के साथ, चपाती के साथ, बहुत मज़े की लगती है। पकौड़े सारे फ्राई हो गए हैं और सारे मैंने कढ़ी में डाल दिए हैं। तो अब हम इसका तड़का रेडी करेंगे। पैन में ऑयल गर्म होने के बाद एक चम्मच ज़ीरा डाल दें, पाँच से छः लाल गोल मिर्च है वो डाल दी, तेज़ पत्ता है इसको बारीक बारीक कट करके वो ऐड कर दिया और इसको फ्राई कर लेंगे। और थोड़ी सी लाल मिर्च डाल दें, इससे बहुत अच्छा रेडिश कलर आता है कढ़ी में। तो ये मैं लास्ट में ज़रूर डालती होती हूँ। खूबसूरत सी कलर वाला कढ़ी का तड़का रेडी है। मिक्स करके इसको सर्व कर लेते हैं। माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह खूबसूरत सी कढ़ी, मज़ेदार सी रेसिपी और इसको ज़रूर ट्राई करें। Go ahead, subscribe my channel, turn on bell icon, stay with me for more beautiful updated videos and दुआओं में याद रखिएगा। टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़।